नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल analysewithrajesh में। दोस्तों, डेरिवेटिव trading काफ़ी डिफिकल्ट होती है। 90% लोग नुकसान करते हैं, 99% लोग एफडी से भी कम पैसा कमाते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि पैसा नहीं बन रहा है, आप ट्राई किए जा रहे हैं ऑप्शन बाइंग में ही, आप ऑप्शन सेलिंग या ऑप्शन hedging का भी रास्ता देख सकते हैं। इनफैक्ट जो लोग पैसा कमाते हैं उनमें अधिकतम hedging वाले होते हैं। तो मैंने बहुत सारी hedging की स्ट्रेटजियाँ दी हैं, आज आपके सामने एक और hedging strategy पेश कर रहा हूँ जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। मार्जिन भी कम लगेगा, प्रॉफिटेबिलिटी भी अच्छी है और बढ़िया बात यह है कि मार्केट अगर आपके अगेंस्ट में जाएगा तो आपका नुकसान नहीं है और अगर आपके फेवर में जाएगा तो पूरा का पूरा मैदान खुला हुआ है। इस स्ट्रेटजी में आप देख सकते हैं ऑप्स्ट्रा में प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी 99%, एस्टिमेटेड मार्जिन यहाँ पे 12,976 दिया हुआ, लेकिन ऐसा नहीं है, तीस पैंतीस हज़ार के आसपास आपका मार्जिन लगेगा। और यहाँ पे ये जो ग्रीन जोन आप देख रहे हैं, इसको केवल ग्रीन जोन मत देखिए, ये प्लस माइनस हज़ार बारह सौ के आसपास में रहेगा। ऐसा नहीं है कि हमेशा ये ग्रीन में ही रहेगा, लेकिन ज़्यादातर मामलों में ये जीरो से प्लस साइड में रहेगा, माइनस साइड में नहीं जाएगा। और अगर माइनस रहेगा भी तो इतना मामूली रहेगा कि आपके ऊपर कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा। और जाहिर है जब मार्केट आपके पक्ष में जाएगी तो आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट देगी। बढ़िया बात यह है कि आप इसको stocks में भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी इंडेक्स में यूज़ कर सकते हैं, हर क्षेत्र में ये आपके लिए बहुत वरदान साबित होगी। तो स्ट्रेटजी पे चलने के पहले आपसे गुजारिश है कि video पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और साथ में आप लोगों की डिमांड पे बेहद नॉमिनल चार्जेस में प्राइस एक्शन और hedging दोनों के कोर्सेज करवाए जाते हैं। लाइव क्लासेस होते हैं गूगल मीट पे, हर सैटरडे और संडे को ये क्लासेस होते हैं 3 बजे के बाद से। टोटल 8 क्लासेस होते हैं। 12 घंटे कहने के लिए है, ये 15-20 घंटे तक हो जाता है, क्योंकि जो स्टूडेंट्स हैं वो इतने रम जाते हैं कि छोड़ते नहीं हैं, क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछते रहते हैं। स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना है कि सर हमने कई जगह कोर्स किया लेकिन इस ढंग का एक्सप्लेनेशन, इस ढंग की नॉलेजेबल क्लासेस हमने नहीं देखी है। और चार्जेस अन्य जगहों की अपेक्षा आपको इतना नॉमिनल मिलेगा कि आप भी हैरान हो जाइएगा। इसके अलावा क्लासेस समाप्त हो गए और आप अपने घर, हम अपने घर, ऐसा हिसाब नहीं है। सारे स्टूडेंट्स के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है जिसमें कि सारे स्टूडेंट्स इंक्लूड होते हैं, सीनियर भी हैं, जूनियर भी हैं, तो एक फैमिली रिलेशन चलता है फॉरएवर। तो अगर आप भी लॉसेस से परेशान हैं, कुछ भी करके प्रॉफिट नहीं बन रहा है, तो आप ये कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी प्राइस एक्शन की, entry, exit, stop loss, risk management की माइन्यूट बातें बताई जाएंगी जो कि आपको जनरली कहीं नहीं मिलेंगी। कई बेहद अच्छी अच्छी स्ट्रेटजीज़ हैं प्राइस एक्शन की भी, hedging की भी, जिसमें प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी काफ़ी अच्छी है। वो सारी चीज़ें कोर्स में कवर की जाएंगी। काफ़ी डिटेल्ड और प्रैक्टिकल सिलेबस है। अगर आप इसका डिटेल मंगाना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे मैसेज भेज करके डिटेल मंगा सकते हैं। और चूंकि बेहद नॉमिनल चार्जेस हैं तो आपको कोर्स करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। जितना आप लॉस कर देते हो एक दिन में, उससे कम पैसे में आप ये कोर्स कर सकते हैं। आप ये समझ करके ज्वाइन कर लो कि चलो इतना पैसा फेंक दिया, और फिर आप देखिएगा इसका क्या बेनिफिट आपको मिलता है। तो अब चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हमने किया क्या है, फ्यूचर सेल कर दिया है। लेटेस्ट फ्यूचर सितंबर का तो ख़त्म हो गया समझ लीजिए, नेक्स्ट अक्टूबर महीने का फ्यूचर हमने सेल किया। उसके बाद हमने 26 सितंबर के एक्सपायरी का एटीएम, अब एटीएम पच्चीस नौ सौ पचास के आसपास में है, आप 950 भी ले सकते हैं, हमने 26,000 का लिया है। तो एटीएम ही लेना है, इसको आप एटीएम ही समझिए, कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो ये हमने एटीएम का एक पुट सेल कर दिया है करंट एक्सपायरी का, और एटीएम का ही दो कॉल बाई कर लिया। अब इसमें ये जो ग्रीन जोन दिखा रहा है आपको, ये इसलिए दिखा रहा है क्योंकि ये जो है लेटेस्ट एक्सपायरी है और उसको ख़त्म होने में सिर्फ दो दिन बचे हैं, यानी कि प्रीमियम्स काफ़ी डाउन है, सस्ते में मिल रहे हैं। और अगर मार्केट आपके अगेंस्ट में जाता है तो ये आपको हेज काफ़ी बढ़िया करेंगे। तो सस्ते में काफ़ी अच्छी hedging है और कॉल बाई है और पुट सेल है। फ्यूचर जब हम लोग सेल करते हैं तो ये क्या है कि मार्केट अगर नीचे जाएगा तो आपको प्रॉफिट देगा, ऊपर जाएगा तो आपको लॉस देगा। इस तरफ आपका लॉस है, इसके लिए ये जो दो कॉल बाई है और एक पुट सेल है, ये आपको प्रॉफिट देगा। और चूंकि एक फ्यूचर के बदले तीन लेग यहाँ पे हैं सपोर्ट देने वाले मार्केट के ऊपर जाने में, तो इसलिए फ्यूचर को ओवरकम करके इधर आपको अनलिमिटेड प्रॉफिट देगा। अब फ्यूचर का कैरेक्टर क्या है, मार्केट अगर नीचे की तरफ में जाएगा तो फ्यूचर बढ़ेगा, यानी कि आपको प्रॉफिट देगा। लेकिन उस मामले में जो हमने पुट सेल किया है और कॉल बाई किया है, ये इस तरफ में हमको लॉस देने लग जाएंगे। कॉल बाई किया वो तो लिमिटेड लॉस देगा और आपका लॉस कितना होगा, केवल 71.5 का। लेकिन पुट जो सेल किया है वो आपको ज़्यादा लॉस देगा, अनलिमिटेड। तो उसको हेज करने के लिए हमारे पास में फ्यूचर है। तो दोनों मिल करके एक रिजल्टेंट हॉरिजॉन्टल प्रॉफिटेबिलिटी बनाते हैं। लेकिन अब अगर इसको हम अगली एक्सपायरी का ले लेंगे तो यहाँ हमको निगेटिविटी दिखेगी। आपको मैं करके दिखाता हूँ इसको। चलिए हम ले लेते हैं नेक्स्ट एक्सपायरी का, ये 26 है, इसको हम ले लेते हैं 3 अक्टूबर का और इसको मॉडिफाई कर दिया। तो यहाँ देखिए हमारी इधर अभी भी प्रॉफिटेबिलिटी है, लेकिन यहाँ पे हल्का सा एक निगेटिविटी दिख रही है। एनीवे, और ये जो बाई हमने किया है इसको भी अगर हम 3 अक्टूबर का ले लेते हैं तो ये पूरा का पूरा जोन हमको निगेटिव में दिख रहा है। लेकिन निगेटिव में मैक्सिमम लॉस आपका कितना है, देखिए 1872 का मैक्सिमम लॉस है 1872, और ऊपर अगर जाएगा तो हमारा अनलिमिटेड प्रॉफिट यहाँ भी है। और कोई ज़रूरी नहीं है कि इसको हम पूरे एक्सपायरी तक होल्ड करें। मार्केट अगर हमारे फेवर में जा रही है और हमको प्रॉफिट हो रहा है तो हम इसको एक दिन में भी निकाल सकते हैं। और अगर एक दिन में निकालेंगे तो यहाँ हमारी प्रॉफिटेबिलिटी 3 अक्टूबर को लेने पर भी काफ़ी अच्छी है। अगर एक्सपायरी तक होल्ड करते हैं और मार्केट हमारे अगेंस्ट में जाता है तो हमको थोड़ा इधर में लॉस है और वो भी काफ़ी लिमिटेड लॉस है। तो मार्केट अगर आपके फेवर में जाता है तो आपको काफ़ी बम्पर प्रॉफिट है। अब एक सिंगल डेविएशन तक, माने वन एस डी तक आप यहाँ पे 12,800 का प्रॉफिट बना सकते हैं। एटीएम से ऊपर जाते ही आपको प्रॉफिट है और आपको काफ़ी अच्छी प्रॉफिट है। और एटीएम से नीचे आने पे आपका जो मैक्स लॉस है, मार्केट कुछ भी जाए, कहीं भी जाए, कितना भी जाए नीचे, आपको 1870 से ज़्यादा का नुकसान नहीं हो सकता है। तो अब अगर रिस्क टू रिवार्ड देखेंगे तो बहुत हैवी रिवार्ड मिलेगा देन आपका रिस्क।
उसमें भी अब ये चूंकि तीन अक्टूबर की एक्सपायरी अभी काफ़ी दिन है, अभी छब्बीस सितंबर की एक्सपायरी ही समाप्त नहीं हुई है, इसलिए यहाँ आपको निगेटिविटी दिख रही है। अगर इसको हम थोड़ा बाद में बनाएं, जैसे सोम मंगलवार को आने वाले बनाएं, तो ये हमारा जो अठारह सौ का लॉस दिख रहा है ये जीरो हो जाएगा। कारण यह है कि जितने कम प्रीमियम में आप पोजीशन को हेज करिएगा उतना ही बढ़िया आपको यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी मिलेगी। अब जो आपने सितंबर की एक्सपायरी का लिया था उसमें चूंकि प्रीमियम्स आर वेरी चीपर, तो यहाँ पे आपको प्रॉफिटेबिलिटी दिखी। तो नज़दीक का लीजिए चाहे दूर का लीजिए, यहाँ पे आप अपना जो लॉस है उसको औसतन आप जीरो समझिए, क्योंकि कभी आप दूर की एक्सपायरी का लेंगे कभी नज़दीक की एक्सपायरी का लेंगे। जितना नज़दीक का लीजिए उतना बढ़िया है, क्योंकि आपने जो सेलिंग किया है इसका प्रीमियम जितना जल्दी गल जाए उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट मिलेगा। और आपने जो बाइंग किया है, अगर मार्केट ऊपर जाता है तो दो लेग बाइंग है, ये आपको प्रॉफिट देगा ही, चाहे इस एक्सपायरी का लीजिए चाहे नेक्स्ट एक्सपायरी का लीजिए। तो मार्केट आपके फेवर में जाएगी तो आपका प्रॉफिट है, और अगर अगेंस्ट में जाती है तो ये प्रीमियम जितना कम रहेगा आपका नुकसान उतना ही कम होगा। तो इस प्रकार से ओवरऑल इस जोन का प्रॉफिट एंड लॉस है वो नियरली जीरो रहने वाला है। कभी हो सकता है आपको ये प्रॉफिट में दिखे और कभी हो सकता है स्लाइट लॉस में दिखे। यहाँ पे आपको लॉस ज़्यादा नहीं होगा और मार्केट आपके फेवर में गया तो आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा। तो सब मिला करके ये काफ़ी बेहतरीन स्ट्रेटजी होगी जिसमें कि आपको लॉसेस का डर नहीं रहेगा। अगर आप कैरी करेंगे कंडीशन ओवरनाइट तो आपको ऐसा नहीं है कि नींद नहीं आएगी, ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा कि अगर कहीं मार्केट हमारे अगेंस्ट गया तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। और यही नहीं, इसको देखिए मैंने जीरोधा में काइट में भी टेस्ट किया है, तो यहाँ भी आपका जो लॉस है ये बेहद नॉमिनल लॉस दिखाता है, मैक्सिमम वही अठारह सौ, और इस तरफ में आपका प्रॉफिट जो है ये अनलिमिटेड है। माने एक हफ्ते में अगर मान लीजिए छब्बीस पाँच सौ के आसपास में मार्केट चला गया तो आपको बारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा, और निगेटिव गया तो आपका बेहद नॉमिनल लॉस होगा। जितनी एक्सपायरी नज़दीक होगी और प्रीमियम सस्ते होंगे उतना इधर आपको बेनिफिट मिलेगा। और वैसे भी अगर मान लीजिए अनलिमिटेड प्रॉफिटेबिलिटी है तो हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ का नुकसान जो है ये कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है। जहाँ लोग हज़ारों हज़ारों कमाते हैं वहाँ ये लिमिटेड लॉस उनके लिए रामबाण से कम नहीं है। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। और जीरोधा पे देखिए इसका जो फाइनल मार्जिन आता है वो अड़तीस हज़ार सात सौ का आता है। तो अड़तीस हज़ार के मार्जिन पे एवरेज आपका जो प्रॉफिट आएगा वीकली वो औसतन छः हज़ार से तो ऊपर ही रहेगा, क्योंकि लॉसेस का तो आपका डर है नहीं। मार्केट आपके फेवर में जाएगा इसके चांसेस फिफ्टी परसेंट, अगेंस्ट में जाएगा उसके चांसेस फिफ्टी परसेंट। अब अगर मान लीजिए आपको लगता है मार्केट बुलिश जाएगा तो इसको आप बुलिश साइड में बना सकते हैं, अगर आपको लगता है कि मार्केट निगेटिव जाएगा तो आप उसको निगेटिव साइड में बना सकते हैं। तो इस प्रकार आपकी प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी काफ़ी बढ़ेगी और औसतन आपका समझ लीजिए हंड्रेड परसेंट रिटर्न मंथली तो हो ही जाएगा, अगर आप थोड़ा सा यानी कि मार्केट के ट्रेंड के अनुसार अपनी पोजीशन बनाए तो। तो इसको पहले पेपर ट्रेड कीजिए, हफ्ते दो हफ्ते तीन हफ्ते चार हफ्ते, अलग अलग कंडीशन में इसको जंप ट्रेड मत कीजिए। पहले पेपर में अपनी पोजीशन बना करके या सिमुलेटर्स पे अपनी पोजीशन बना के देख लीजिए। अगर आपको लगता है कि हाँ ये स्ट्रेटजी अच्छी है तो आप इसको वीकली ले सकते हैं, हर हफ्ते बना सकते हैं। आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए स्ट्रेटजी पे। तो कैसा लगा वीडियो दोस्तों ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, और चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।